तीन पईया वाले वाहनों का उत्पादन और बिक्री करेने वाली बजाज आटो लिमिटेड भारत और बाहरी देशों में सबसे आगे है लेकिन एक और बढ़ते पेट्रोल और सीएमजी के दाम और बढ़तीस परता को मते नज़र रखते हुए कमपनी नया मॉडल आरी कॉमपेक्ट लेकर बाजार में उतर रही है कमपनी का दावा है कि ये अपग्रेडेड मॉडल दस फिसित जादा माइलेज देगा साथ ही पावरफुल एंजीन और कम मैंटेनन्स रहेगा और दूसरा इस परड़क्ट के अंदर करीब 10% fuel efficiency माइलेज जादा है तो अगर आपको 40 km प्रती किलोग्राम के हिसाब से CNG में अगर माइलेज मिलता है मिलता था उस परड़क्ट में तो इसमें आपको करीब 44 से 45 के करीब मिलेगा प्लस इस परड़क्ट के अंदर ergonomics इंप्रूव किये गए हैं जिससे कि जो ड्राइवर है वो क्रैम फिलिंग नहीं करेगा और वो काफी लंबे समय तक गाड़ी को चला सकता है गुजरात में साल 2012 और 2013 में कमपनी ने करीब 38,003 पहिये वाले वाहनों की बिक्री की है लेकिन कमपनी का मानना है कि देश के बाके हिस्सों की तुलना में गुजरात में बढ़ रहे CNG के दामों का असर बिक्री में दिखाई पड़ रहा है इसी वज़े से पिछले साल गुजरात में करीब 25 से 30 फिस्सदी बज़ाज आरी की बिक्री कम हुई कमपनी के हिसाब से नए आरी कॉम्पैक्ट में उबगता साल के करीब 20,000 रुपे तक की बचट कर सकता है लेकिन देखना ये है कि मंदी के माहूल में ये नया मॉडेल कितना कारगत साबित होता है नियती में ता एहमदाबाद जान दुनिया